Hello everyone, PCS weekly current affairs quiz programme में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। प्रधानमंत्री ने कब आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन यानी एबीडीएम का शुभारंभ किया था? आपके ऑप्शन है ए 27 सितंबर 2021, बी 18 जनवरी 2020, सी 25 मार्च 2019 या फिर डी 30 अप्रैल 2018। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए 27 सितंबर 2021। अगला सवाल, डिफेंस एक्सपो 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ए महाराष्ट्र में, बी राजस्थान में, सी कर्नाटक में या फिर डी गुजरात में। तो इस एक्सपो का आयोजन किया जाएगा गुजरात में, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व गोरिल्ला दिवस कब मनाया जाता है? 22 सितंबर को, 23 सितंबर को, 24 सितंबर को या फिर 25 सितंबर को? तो सही आंसर है ऑप्शन सी 24 सितंबर। अगला प्रश्न, हाल ही में ऑपरेशन मेघ चक्र किसके द्वारा चलाया गया है? केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो द्वारा, प्रवर्तन निदेशालय द्वारा, राष्ट्रीय जांच एजेंसी द्वारा या फिर इनमें से कोई नहीं? तो सही जवाब है ऑप्शन ए केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो। अगला प्रश्न, हाल ही में जॉर्जिया मेलोनी किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी हैं? स्पेन की, इटली की, चिली की या फिर यूएई की? तो जॉर्जिया मेलोनी बनी है इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मंत्रालय ने कुओं के जल स्तर का पता लगाने के लिए जलदूत ऐप विकसित किया है? ए पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय, बी जल शक्ति मंत्रालय, सी ग्रामीण विकास मंत्रालय या फिर डी कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। तो इसका जवाब है ग्रामीण विकास मंत्रालय, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर किस देश से संबंधित हैं? स्विट्जरलैंड से, स्पेन से, सर्बिया से या फिर ऑस्ट्रेलिया से? तो रोजर फेडरर संबंधित हैं स्विट्जरलैंड से, यानी कि ऑप्शन ए सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखेंगे। शहीद भगत सिंह का जन्म कब हुआ था? 27 सितंबर, 28 सितंबर, 29 सितंबर या फिर 30 सितंबर? तो सही जवाब है ऑप्शन बी 28 सितंबर। चलिए रुख करते हैं अगले सवाल की तरफ। गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम कब पारित किया गया था? ए 1967 में, बी 1968 में, सी 1969 में या फिर डी 1970 में? तो सही आंसर है 1967, यानी कि ऑप्शन ए सही आंसर है। चलिए अगला सवाल, हाल ही में किस मंत्रालय ने कचरे से खिलौने डिजाइन करने की एक प्रतियोगिता स्वच्छ टॉय कैथॉन शुरू की है? वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, आवास और शहरी कार्य मंत्रालय, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय या फिर ग्रामीण विकास मंत्रालय? तो सही आंसर है ऑप्शन बी आवास और शहरी कार्य मंत्रालय। अगला सवाल, युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री ने कब स्वच्छ भारत 2.0 कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? आपके ऑप्शन है ए 29 सितंबर, बी तीस सितंबर, सी एक अक्टूबर या फिर डी दो अक्टूबर। तो सही जवाब है एक अक्टूबर, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखेंगे। हाल ही में राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार किसको दिया गया है? A Kumar Sanu, B Shailendra Singh, C Anand Milind या फिर डी उपर्युक्त सभी। तो इसका सही जवाब है उपर्युक्त सभी, यानी कि ऑप्शन डी सही आंसर है। चलिए अगला सवाल, देश के दूसरे सीडीएस कौन बने हैं? अनिल चौहान, मुकुल रावत, संजय सिंह या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देश के दूसरे सीडीएस बने हैं अनिल चौहान, यानी कि ऑप्शन ए सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ऑप्शन है A Maharashtra, B Gujarat, C Delhi या फिर डी असम। तो छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया जा रहा है गुजरात में, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। चलिए अब अगला और अंतिम प्रश्न, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना यानी पीएमजीकेएवाई को कितने महीनों के लिए बढ़ाने की मंजूरी दी है? तो ऑप्शन है ए दो, बी तीन, सी चार या फिर डी पाँच। तो सही जवाब है तीन, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। तो आज के एपिसोड में इतना ही, मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।